I, Susanta Sahoo, teacher in Social Studies, welcome you all to class 8, History, chapter number 6. Sixth chapter, Weavers, Iron Smelters and Factory Owners. ये पार्ट 1 है। तो ये जो चैप्टर का नाम, जैसा हम बोले कि वेवर्स जो कि बुनाकार होते हैं, आयरन स्मेल्टर्स लोहा को, आयरन को पिघला के अलग-अलग तरीका का सब आयरन टूल्स बनाते हैं। Then factory owners, factory owners पूरा समझ में आ जाता है, इंडस्ट्रियलिस्ट, फैक्ट्री जो होता है उसका ओनर जो बनाते हैं उसको बनवाते हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं ये चैप्टर। इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन हम देखेंगे कि भारत जो ऐसा समय एक था, भारत में जो सब टेक्सटाइल इंडस्ट्री था, ड्रेस बनाने का, डिजाइन का, क्राफ्ट जो हम कहते हैं, जो क्राफ्ट इंडस्ट्री था, the crafts and industries in of India, British rule के समय में ये टू इंडस्ट्री में, टेक्सटाइल इंडस्ट्री एक तो था जो कि फेमस था वर्ल्ड में, और दूसरा आयरन एंड स्टील, इसका जो रॉ मटेरियल्स ये भारत में बहुत ज़्यादा था। और ये जो सेकंड पॉइंट में बताया जा रहा है, the industrialisation of Britain. Industrialisation का मतलब ये होता है इंडस्ट्री को बढ़ावा देके कम समय में ज़्यादा प्रोडक्शन मिले, राइट। जो रॉ मटेरियल्स है, जो नेचुरली जो मिलता है, उसको कैसे यूटिलाइज करके मशीन के द्वारा, with the help of machines, कैसे प्रोडक्शन को ज़्यादा किया जा सकता है। तो the industrialisation of Britain had a close connection with the conquest and colonisation of India. अंग्रेज लोग जब भारत को आए, वो देखे कि भारत में बहुत सारे ऐसे रॉ मटेरियल्स है जो कि उनका काम में आए। फिर नंबर 3 में with the growth of industrial production, growth मतलब बढ़ना, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, इंडस्ट्री में जो प्रोडक्शन बढ़ा, ब्रिटिश लोगों का जो इंडस्ट्रीज है began to see India as a vast market for their industrial products. British लोगों को महसूस हो गया, उनको लगा कि भारत एक बढ़िया जगह है, एक सुइटेबल प्लेस है जहां हमारा इंडस्ट्री का जो मार्केट है इसको चुना जाए, तो वो उसका फ़ायदा लिए। Number 4, over the years, सालों साल भर, manufactured goods from Britain began flooding India. British लोग बहुत चालाक थे, क्योंकि जो रॉ मटेरियल्स भारत से मिलता था वो ले लेते थे, ब्रिटेन को ले लेते थे, उसमें इंडस्ट्री में चीज़ बना के, सामान बना के सब ला के भारत में बेचते थे, इंडियन मार्केट में हाई प्राइस में। जब वो खरीदते थे रॉ मटेरियल्स, जैसे कि कपड़ा बनाना है एग्जाम्पल, तो वो धागा जो कि होता है, कॉटन होता है, वो खरीदेंगे, थ्रेड खरीदेंगे। जब खरीदते थे वो कम पैसा में खरीदते थे, लेकिन जब बेचते थे वो ड्रेस ज़्यादा पैसा लेते थे। कितना चालाक थे वो। चलो आगे बढ़ते हैं।
वर्कशॉप ऑफ द वर्ल्ड, विश्व का वर्कशॉप है। वर्कशॉप क्या होता है? जहाँ के बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ वर्क का प्लेस होता है, workshop. Mechanized production of cotton textiles made Britain the foremost industrial nation in the 19th century. 19th century के समय में ब्रिटेन ने एक रिनोन्ड, एक फेमस कंट्री हो गया प्रोडक्शन में। तो उसमें सबसे ज़्यादा जो स्टील इंडस्ट्री है, इसमें लिखा है iron and steel industry started growing from 1850, जिसके वजह से ब्रिटेन का जो पोजीशन था और हाई हो गया और Britain came to be known as workshop of the world. Britain को वर्ल्ड का वर्कशॉप बोला गया, जहाँ की बहुत सारा एक्टिविटी हो, इनोवेटिव हो, डेवलप्ड हो, वही ब्रिटेन रहा। ठीक, फिर देखते हैं कि Indian textiles and world market. Bharat में जो हैंडमेड होता था, चाहे खदी का जो है हम डिजाइन, डिफरेंट डिजाइन का शॉल हो, साड़ी हो, धोती हो, डिफरेंट इतने सारे डिजाइन हैं, आ, उस समय में जो हैंडमेड होता था वो बहुत कीमती होता था, वर्ल्ड, वर्ल्ड फेमस होता था, इतना डिजाइन वो बनाते थे हमारे देश का लोग। लगभग 1750 के आसपास ब्रिटिश लोगों ने जब बंगाल के ऊपर अपना अधिकार जमाए, बंगाल को जब कैप्चर किए, भारत उस समय में India was the far world's largest producer of cotton textile. विश्व में, वर्ल्ड में जो कॉटन होता है वो कॉटन टेक्सटाइल का सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर था, ज़्यादा प्रोड्यूस करता था। Number 2, Indian textiles had long been renowned both for their fine quality and execute craftsmanship. Quality का मतलब जो ओरिजिनलिटी है, क्राफ्टमैनशिप का मतलब जो स्किल है, जो टेक्निक है, वो कितना अच्छा हमारे भारतीय का लोग करते थे, वो रिनोन्ड मतलब ये फेमस था उस समय में। Number 3, they were extensively traded to south east. South east का पार्ट है साउथ ईस्ट एशिया, जैसे कि कुछ एग्जांपल लेंगे तो जावा, सुमात्रा, पेनांग, ये सब आइलैंड जैसा है हम कह सकते हैं। And west and central Asia, मतलब south east Asia, west Asia and central Asia को ये सब सामान जाता था। Number 4, from the sixteen century, sixteen century से European trading companies began buying Indian textiles for sale in Europe. Sixteen century से यूरोप का जो कंट्री है हमारे देश से सामान खरीदे और लेके यूरोप में बेचे। जब वो लेके यूरोप में बेचे, यूरोप में भी ये फेमस हो गया हमारे भारत का सामान। तो फिर नेक्स्ट देखेंगे वर्ड्स टेल अस हिस्ट्रीज। ऐसा क्या क्या शब्द है जो कि इंडस्ट्री के बारे में बताता है, ये कॉटन टेक्सटाइल के बारे में बताता है, हिस्ट्री, उसका हिस्ट्री बताता है। कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि मसलिन। मसलिन किसको बोला जाता है? ऑल फाइनली वोवन टेक्सटाइल्स, जितने सारे फाइनली बहुत अच्छी तरीका से वोवन मतलब बुना गया है, बुनाकर जो बुना मतलब बुनते हैं, बुनाकर काम किए हैं, इसको जितना सारा फाइनली अच्छे से जो काम किया जाता है उसको बोला जाता है muslin. A word that acquired wide currency. Wide currency मतलब बहुत ज़्यादा इसका वैल्यू है, वाइड करेंसी। देन कालिको, जो कि कालिकोट से डिराइव हुआ है ये शब्द से, ये किसको बोला जाता है? It became the general name of all cotton textiles. सारे कॉटन टेक्सटाइल्स को कालिको नाम दिया गया। Number 3, amongst the pieces ordered in bulk were printed cotton clothes. Bulk मतलब बहुत सारे, ज़्यादा, जो कि कॉटन क्लॉथेस प्रिंट होता था उसको क्या बोला जाता था? चीन, कोशेस, जो कि खासा भी कभी कभी बोला जाता है, एंड बंधना। ये तीन तरीका का होता था। Then number 4, chint is derived from the Hindi word chint, a cloth with small and colourful flowery designs. ऐसा एक सामान था जो कि हिंदी शब्द चिंट से आता है और जो कि एक cloth small and colourful flowery design, ये छोटा सा होता है, कलरफुल होता है और डिजाइन वाला होता है, इसको कहते हैं चिंट। सिमिलरली बंदना क्या होता है? ये ऐसा एक ब्राइटली कलर्ड, बहुत अच्छा वाला कलर दिया हुआ प्रिंटेड होता है, जो कि स्कार्फ जैसा नेक में, हेड में टाई अप करते हैं, ठंडे का मौसम में यूज करते हैं मैक्सिमम हम लोग, नेक जो कि बांधते हैं हम लोग ठंडे से बचने के लिए, सर में बांधते हैं, इसको स्कार्फ बोला जाता है भी। Number 6, the wide spread use of such words. ये जो वर्ड यूज हम किए अभी, जैसे कि मसलिन रहा, कालिको, चिंट, कोसा, बंदना, ये सब जो वर्ड है ये, ये बताता है how popular Indian textiles had become in different parts of the world. ये बताता है कि हमारे देश का जो प्रोडक्ट है कितना फेमस था वर्ल्ड में। ये देखो एक एग्जाम्पल है, ए प्रिंटेड डिजाइन जिसको हम चीन का एक एग्जाम्पल दिया गया है, चीन प्रोड्यूस्ड इन मछलीपट्टनम, आंध्रा का, आंध्र प्रदेश का, मिड नाइनटीन सेंचुरी का ये सामान है। आप देख सकते हैं कितना डिजाइन, कितना बढ़िया से ये बनाया गया है, how decoratively they have made, पूरा हैंडमेड है, ओरिजिनल है, डिजाइन वाला, राइट। आगे देखते हैं, ये एक देखो बंधन का एक एग्जाम्पल है अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी का। ये मिडिल में जो आपको लाइन जैसा दिख रहा है ये गोल्डन का थ्रेड है, गोल्डन थ्रेड से वो बनाया गया है, ठीक है। ये एक एग्जाम्पल है बंधन का, जो कि स्कार्फ हम कहते हैं, स्कार्फ। ओके, अभी बात करेंगे Indian textiles in European market. हमारा जो टेक्सटाइल है, हमारे देश का जो प्रोडक्ट है, यूरोपियन मार्केट में क्या हालत था देखते हैं। तो पहले सबसे पहले पॉइंट नंबर 1 नजर डालते हैं, कालिको एक्ट क्या है। कालिको एक्ट 1720 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, वो एक नया वाला कानून बनाए कि देखिए, legislation of banning the use of printed cotton textiles in England. England में कोई भी कॉटन टेक्सटाइल्स यूज नहीं होगा, कैसे? जो कि हमारे भारत से प्रोडक्ट जो है वो खुद बनाएंगे, उनका सब जो भी सब चीज़ होगा वो खुद बनाएंगे और उनका सब यूज़ करेंगे। अगर हमारे यूज़ करेंगे तो उनका मार्केट ख़राब हो जाएगा ना, उनका लॉस होगा। तो इसलिए वो कानून बनाए, इस कानून का नाम वो दिए, interestingly this act was known as Calico act. Ban किए, नहीं नहीं प्रिंटेड कॉटन टेक्सटाइल नहीं हो सकता, चीन कोई नहीं बना सकते इधर। नंबर टू पॉइंट में 1764 में स्पाइनिंग जेनी बोल के एक मशीन बना गया, स्पाइनिंग जेनी जो धागा कलेक्शन करने का, राउंड अप करने का, कौन बनाए? बाय जॉन काए, जॉन काए बनाए, which increase the productivity of the traditional spindles. Traditionally पहले जैसे बनाया जाता था पुराने ज़माने में, जो मतलब जो पुराना स्टाइल था वो थोड़ा मॉडर्न हुआ। स्पाइनिंग जेनी धागा को स्पिंडल बना के, पहले जो स्पिंडल इकट्ठा करके कलेक्शन करके बांध के रखते थे इकट्ठा करके, तो ये आसान हुआ। फिर नेक्स्ट में क्या हुआ, the invention of steam engine. Steam engine ये बना रिचार्ड ऑकराइट, कब बनाए? 1786 में। रिवोल्यूशनाइज्ड कॉटन टेक्सटाइल वीविंग, ये कॉटन टेक्सटाइल को वीविंग मतलब जो बुनाकार काम जो है इसको और डेवलप बनाया। Number four, cloth could now be woven in immense quantities and cheaply too. Immense quantity मतलब बहुत सारे बनाया जा सकता था, और क्या चीप भी होता। चीप मतलब थोड़ा सस्ता, महंगा नहीं, सस्ता। सस्ता इसलिए है क्योंकि मशीन बना रहा है, कम समय में बहुत ज़्यादा बना रहा है, तो इसलिए थोड़ा सस्ता हुआ। Number five, however Indian textiles continue to dominate world trade till the end of eighteen century. जो भी हो, एटीन सेंचुरी लास्ट तक इंडिया का जो हैंडमेड था वो पूरा डोमिनेट करके रखा, पूरा कवर अप करके रखा, मतलब और किसी का उतना फेमस नहीं हुआ जितना हमारा हुआ था, हुआ करता था। Number six, European trading company जो थे, जैसे कि डच थे, डच जो कि नीदरलैंड लोग, हम हॉलैंड भी बोल सकते हैं, डच पीपल, तो फ्रेंच मतलब फ्रांस का लोग, इंग्लिश मतलब ब्रिटेन का लोग, ये जो सब थे ये उनको बहुत सारे मुनाफा हुआ, मुनाफा प्रॉफिट, मुनाफा कह सकते हैं, आउट ऑफ फ्लोरिशिंग ट्रेड। ये जो ट्रेड करके बिजनेस करके उनका बहुत सारे इन उनको फ़ायदा मिला। आप देख सकते हो ये आपका जो किताब में भी है, मैं आप देख सकते हो फिगर नंबर एट जो है अलग अलग जगह में कैसे कहाँ बताया गया है, जैसे कि चीन कहाँ से मिलता है और सिल्क कहाँ से मिलता है, सब आइडेंटिफाइड किया गया है। You can zoom it, you can watch, otherwise you can go through your text book and you can see it. Fine.
आ, ये जो होता था major centres of weaving eighteen century में कौन कौन सा जगह में सब वीविंग होता था, ये इसके बारे में बताया गया है। ओके ओके, आगे बढ़ते हैं। Who were the weavers, weavers कौन होते हैं देखते हैं। पहला number point, weavers often belong to communities that specialised in weaving. ये ऐसा एक कम्युनिटी होता है जैसे कि उनके फोर फादर्स, उनके पापा, उनके पापा, फिर उनके ग्रैंड पेरेंट्स, उनके ग्रैंड पेरेंट्स, ऐसे एक ट्रेडिशनली एक डायनेस्टिक जैसा होता है, ऐसे काम करे मतलब करते थे वो लोग। इसमें इसलिए बताया गया है कि स्पेसिफिक कम्युनिटी होता था बुनाकर जो है। Next, their skill were passed on from one generation to the next. जैसे कि मैं बोला उनका फोर फादर्स जो होते थे, पापा, फिर उनके पापा, फिर पापा पापा, उनके पापा, पापा के पापा, उनके पापा, ऐसे होता था। तो ये जनरेशन टू जनरेशन ये कंटिन्यू होता था। Number three, the tanti weavers of Bengal. हम ये जो तंती जो शब्द है उड़ीसा में यूज भी होता है, बंगाल में भी यूज होता है, जो कि वेवर को बोला जाता है। और जुलाहाज और मोमिन वेवर्स नॉर्थ इंडिया में जुलाहा बोला जाता है। Sel and Koikolar and Devangs of South India and some of the communities famous for weaving. तो ये जो सब एग्जाम्पल दिया गया, अलग अलग हमारे देश का अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग नाम में जाने जाते हैं वेवर्स। ठीक है, फिर प्रोसेस ऑफ वीविंग, वीविंग का प्रोसेस कैसे होता है, कैसे काम किया जाता है, पहले क्या होता है, उसके बाद क्या होता है, मतलब एक कपड़ा बनाने के लिए, एक साड़ी बनाने के लिए, एक धोती बनाने के लिए क्या कैसा प्रोसेस होता है। Example one point one, first stage of production was spinning. ये work done by mostly by women. ये वोमेन लोग ज़्यादा करते हैं, कलेक्शन करना कॉटन को, इसको स्पिनिंग करना, धागा बनाना। फिर charkha and the takli were household spinning instruments. कैसे धागा बनाते थे, जो कि होता है चरखा एंड टकली। चरखा जो कि एक डिवाइस होता है जहाँ से धा-, धागा बनाने के लिए मदद करता है। ठीक है, आप देखे होंगे Gandhi ji was using charkha for making thread. Next number three, the thread was spun on the charkha and roll on the takli. जो चरखा होता था, चरखा से धागा बनाते थे और टकली में उसको राउंड ऑफ करके रखते थे। When the spinning was over, the thread was woven into cloth by the weaver. जब धागा बनाना खत्म होता था या धागा बनाना इसको रख लेते थे, फिर इसको क्लॉथ कपड़ा बनाते थे, right. In most communities weaving was task done by men. बहुत सारे जगह में देखा गया है मोस्ट ऑफ द कम्युनिटी जो धागा बनाने का काम ये मेन ही करते हैं।
For coloured textiles the thread was dyed by the dyer. Dyed मतलब इसको कलर लगाना, जो अलग अलग डिजाइन वाला जो होता है और डिफरेंट कलर का होता है, धागा के ऊपर कलर लगाया जाता है, जिसको हम कहते हैं रंगीज, रंगरीज, by the dyer known as Rangrez. Number 7, for printed cloth the weavers needed the help of specialist block printers, इसको बोला जाता है चिप्पीगार्स। ये जो ब्लॉक प्रिंटर्स होता था, इसमें कपड़ा को और थोड़ा डिजाइन करने के लिए ये एक मशीन का यूज करते थे, जिसको कहते हैं चिपागार्स। ये था प्रोसेस ऑफ वीविंग, ठीक है। This was the discussion of the day. Once again we'll meet in the next video, next portion. Till that, take care of studies. Thank you all.